हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप लोग सब अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बताएंगे कि कौन से उम्मीदवार को कितना वोट मिले हैं, कौन से खिलाड़ी को कितना मत मिले हैं। वैसे तो सबको पता चल ही गया होगा कि कौन से प्रत्याशी विजय रहे जशपुर, कुनकुरी और पत्थलगांव से, लेकिन काफ़ी लोगों को पता नहीं होगा कि किसको कितना वोट मिले हैं, कितना मत मिले हैं। वैसे jaspur vidhansabha की बात करें तो jaspur vidhansabha में ग्यारह प्रत्याशी मैदान में थे, ग्यारह खिलाड़ी मैदान में थे और स्वाभाविक है चुनावी मैदान में उतरे हैं तो कुछ ना कुछ वोट तो ज़रूर लाए हैं फ्रेंड्स। तो मैं इस वीडियो में बताता हूं कि कौन से उम्मीदवार को कितना वोट प्राप्त हुए हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम जीत की, जीत वाले उम्मीदवार की। जीत वाले उम्मीदवार हैं श्रीमती रायमुनी भगत जी, जो कि भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार थे। ये मैंने लिया है भारत निर्वाचन आयोग के साइट से। अगर आप भी चाहें तो इलेक्शन कमीशन ऑफ india वाले साइड में जाके आप नेट से निकाल सकते हैं। मैंने वहीं से एग्जैक्ट रिपोर्ट को लिया है। तो jaspur vidhansabha से सबको पता ही है कि विनर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार रायमुनी भगत जी। इनको मत मिले हैं नवासी हज़ार एक सौ तीन वोट प्राप्त हुए हैं, जो कि सत्रह हज़ार छः सौ पैंतालीस वोट से जीत के jaspur vidhansabha में अपना जीत हासिल किए हैं। और इनके करीबी रहे इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी के विनय भगत जी, जो कि इकहत्तर हज़ार चार सौ अंठावन वोट लाए हैं, जो कि सेकेंड स्थान रहा। इसके बाद थर्ड स्थान रहे प्रदीप खेस जी, जो कि सात हज़ार पाँच सौ इकहत्तर वोट लाए हैं। इसके बाद रहे प्रकाश टोप्पो जी, जो कि आम आदमी पार्टी के थे, इनको मत प्राप्त हुए हैं दो हज़ार सात सौ पचपन वोट। उसके बाद रहे सरहुल राम भगत जी, जो कि जनता कांग्रेस chhattisgarh के उम्मीदवार थे, इनको प्राप्त हुए हैं सत्रह सौ सिक्सटी नाइन यानी सत्रह सौ उनहत्तर वोट प्राप्त हुए हैं। इसके बाद हैं प्रदीप सिंह जी। प्रदीप सिंह जी निर्दलीय उम्मीदवार थे, इनको वोट प्राप्त हुए हैं तेरह सौ छिहत्तर वोट प्राप्त हुए हैं प्रदीप सिंह दीवान को। उसके बाद शिव प्रसाद भगत जी, ये भी ये भी इंडिपेंडेंट थे, निर्दलीय उम्मीदवार थे और इनको प्राप्त हुए हैं बारह सौ इक्यासी वोट। उसके बाद हैं मनोज भगत, ये भी निर्दलीय प्रत्याशी थे, इनको एक हज़ार बीस वोट प्राप्त हुए हैं। इसके बाद रूप नारायण एक्का जी, जो कि बहुजन मुक्ति पार्टी से थे, ये भी बहुजन मुक्ति पार्टी से थे, इनको पाँच सौ पचासी वोट मिले हैं। और राजेश लकड़ा जी, राजेश लकड़ा जी गोंडवाना गणतंत्र पार्टी से मैदान में थे, इनको 448 वोट प्राप्त हुए हैं। और सुकरू भगत ये हमर राज पार्टी से थे, इनको तीन सौ छियासठ वोट प्राप्त हुए हैं। और नोटा इनमें से कोई नहीं में तीन हज़ार तीन सौ चौबीस वोट प्राप्त हुए हैं। यानी कि इसमें विनर रही श्रीमती रायमुनी भगत जी, जो कि भारतीय जनता पार्टी की उम्मीदवार है। आप सबको पता चल ही गया होगा और जश्न भी मनाने वाले मना चुके होंगे। यानी कि सत्रह हज़ार छः सौ पैंतालीस वोट के अंतर से विजय हासिल किए हैं। इसके बाद हम चलेंगे kunkuri vidhansabha. kunkuri vidhansabha में भी ग्यारह प्रत्याशी मैदान में थे। इसमें जीत हासिल किए हैं विष्णु देव साय जी, जो कि भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार थे। इनको मत प्राप्त हुए हैं सतासी हज़ार छः सौ चार वोट प्राप्त हुए हैं और इनके करीबी रहे बासठ हज़ार तिरसठ वोट, जो कि UD Minz ji Indian National Congress party से थे। जीत का अंतर बोले तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ इकतालीस वोट से विजय रहे विष्णु देव साय जी। इसके बाद लियोस मिंज जी, जो कि आम आदमी पार्टी से थे, इनको 1945 वोट प्राप्त हुए हैं। और इसके बाद अल्बर्ट मिंज हमर राज पार्टी से सत्रह सौ उनचास वोट प्राप्त हुए हैं। इसके बाद है कौशल कुमार ओहदार, इनको आठ सौ बयालीस वोट प्राप्त हुए हैं, जो कि इंडिपेंडेंट थे, निर्दलीय उम्मीदवार थे। इसके बाद फिलिप सिटोप्पो, इनको छः सौ तिरानवे वोट प्राप्त हुए हैं। इसके बाद कमलेश्वर राम नायक, ये निर्दलीय उम्मीदवार थे, इनको प्राप्त हुए हैं 680 वोट प्राप्त हुए हैं। चार्लेस एक्का सर्व आदिवासी सर्व आदिवासी समाज से खड़े हुए थे चार्लेस एक्का जी, इनको चार सौ छियासी वोट प्राप्त हुए हैं। भरत साय पैकरा, जो कि गोंडवाना गणतंत्र पार्टी से खड़े थे मैदान में, इनको तीन सौ पचासी वोट प्राप्त हुए हैं।
इंद्रनाथ पैकरा जी ये निर्दलीय उम्मीदवार थे, इनको दो सौ तिरानवे वोट प्राप्त हुए हैं। दिनेश कुमार भगत जी जो कि बहुजन मुक्ति पार्टी से मैदान में थे, इनको प्राप्त हुए हैं दो सौ नवासी, दो सौ नवासी वोट प्राप्त हुए हैं और नोटा में आए हैं पच्चीस सौ इकतालीस, पच्चीस सौ इकतीस वोट नोटा में प्राप्त हुए हैं। इस टाइप से kunkuri vidhansabha से विष्णुदेव साय जी भारी मतों से विजय रहे। इसके बाद मैं आपको ले चलता हूँ pathalgaon। pathalgaon vidhansabha में आठ प्रत्याशी मैदान में थे। इसमें भी विजय रही भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार गोमती साय जी, इनको मत प्राप्त हुए हैं बयासी हज़ार तीन सौ बीस वोट प्राप्त हुए हैं। इनके करीबी रहे राम पुकार सिंह ठाकुर जी जो कि बयासी हज़ार पैंसठ वोट लाए हैं। इनका वोट का अंतर देखा जाए तो दो सौ पचपन वोट के अंतर से गोमती साय जी विजय हासिल किए हैं। मात्र दो सौ पचपन वोट से विजय हासिल किए हैं। इसके बाद राजा राम लक लकरा जी आम आदमी पार्टी से थे, इनको तीन हज़ार छः सौ पचहत्तर वोट मिले हैं। इसके बाद इनोसेंट इनोसेंट कुजूर जी हैं, ये बहुजन समाज पार्टी से थे, इनको दो हज़ार तीन सौ चौवालीस वोट प्राप्त हुए हैं। इसके बाद अनिल कुमार परहा जी, ये हमर राज पार्टी से थे, इनको सत्रह सौ पचपन वोट प्राप्त हुए हैं। इसके बाद नेहरू लकड़ा जी, नेहरू लकड़ा जी थे जनता कांग्रेस chhattisgarh से थे, इनको सत्रह सौ चौवन वोट प्राप्त हुए हैं। इसके बाद पट्टू राम पैकरा जी, ये निर्दलीय उम्मीदवार थे, इनको तेरह सौ पचहत्तर वोट प्राप्त हुए हैं। सुनील कुमार खलखो जी, सुनील कुमार खलखो जी को एक हज़ार इकसठ वोट प्राप्त हुए हैं। ये pathalgaon vidhansabha के नोटा में वोट आए हैं तीन हज़ार एक सौ इकतीस वोट नोटा में आए हैं। इस टाइप से pathalgaon vidhansabha में गोमती साय जी दो सौ पचपन वोट से विजय रही। इस टाइप से हमारे जशपुर_जिला के तीनों विधानसभा के आए प्रत्याशियों के वोट हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही, बाकी मिलते हैं बहुत जल्द नया स्टूडियो में।